अगर तुम आसमां पर जा रहे हो शौक से जाओ, मेरे नक्शे कदम आगे की मंजिल का पता देंगे। नमस्कार, मैं हूं राजीव और आप देख रहे हैं घूमता हुआ आईना। देश में नई सरकार के गठन को एक महीना पूरा होने जा रहा है। सत्ता में फिर से एनडीए ही है। नरेंद्र मोदी तीसरी बार पीएम की कुर्सी पर बैठ चुके हैं और उनके मंत्रिमंडल में भी कुछ खास बदलाव अभी तक नहीं हुआ है, लेकिन सियासी समीकरण पूरी तरह से बदल गए हैं। जल्द ही महाराष्ट्र, हरियाणा, झारखंड और जम्मू कश्मीर जैसे राज्यों में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं और bjp की हालत ऐसी हो गई है कि वो अब पहले से जीत के दावे नहीं कर पा रही है, बल्कि अभी तक लोकसभा चुनाव में कमजोर प्रदर्शन के विश्लेषण ही हो रहे हैं और Rahul Gandhi तो अब बाकायदा bjp को बताने में लगे हुए हैं कि वो कहां उसे हराने जा रहे हैं। bjp की लाचारी कई स्तरों पर, कई लेवल पर जाहिर हो रही है और इसी से समझ आता है कि देश की सियासी तस्वीर इस एक महीने में पूरी तरह बदल गई है। इस तस्वीर को बदलने में सबसे खास भूमिका निभाई है खुद Rahul Gandhi ने। Rahul Gandhi जो अब नेता प्रतिपक्ष हैं और संसद से लेकर सड़क तक bjp और मोदी दोनों के लिए बड़ी चुनौती बन गए हैं। यानी देश की राजनीति पूरी तरह से राहुल बनाम मोदी पर केंद्रित हो गई है। पिछले 10 सालों से bjp भी यही करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन फर्क यह था कि bjp हर बात को मोदी बनाम राहुल बना रही थी, जिसमें मोदी को विश्व विजेता वाले भाव से पेश किया जाता था और Rahul Gandhi को नौसिखिया राजनेता के तौर पर पेश किया जाता था। आप याद कीजिए कि जब Rahul Gandhi केवल सांसद थे तब भी वो bjp के निशाने पर रहे और जब congress में उपाध्यक्ष और अध्यक्ष पद पर रहे तब भी bjp ने हर बात के लिए उन्हें जिम्मेदार ठहराने की कोशिश की, फिर चाहे वो congress को चुनावों में मिली हार हो या congress की आंतरिक गुटबाजी हो। मोदी के समर्थन में खड़ा मीडिया भी छोटे से लेकर बड़े चुनावों को मोदी बनाम राहुल की तरह पेश करता था, congress और bjp के मुकाबले की तरह बिल्कुल नहीं। लेकिन इस बार के चुनावों से अब खेल पलट चुका है दोस्तों। इंडिया गठबंधन को मिली बड़ी जीत के कारण bjp की जीत फीकी पड़ गई है। bjp सत्ता में बैठकर भी लाचार दिख रही है और इंडिया गठबंधन विपक्ष में बैठकर ज्यादा असरदार दिख रहा है। पिछले एक महीने की घटनाओं पर नजर दौड़ाएं तो यह साफ समझ में आए, आ जाएगा या साफ समझ में आता है कि किस तरह Rahul Gandhi के आगे मजबूर नजर आ रहे हैं नरेंद्र मोदी। तो आइए दोस्तों, आज आईने की नजर से पड़ताल करेंगे कि एक महीने में किस तरह बदल गए हैं सियासी समीकरण, क्यों Rahul Gandhi कर रहे हैं bjp के हार के दावे, लेकिन आगे बढ़ें इससे पहले सुन लेते हैं Rahul Gandhi का ये ऐलान।
bjp की जो पूरी मूवमेंट थी, राम मंदिर की, अयोध्या की मूवमेंट थी, शुरुआत आडवाणी जी ने की थी, रथ यात्रा हुई थी, नरेंद्र मोदी जी ने उस यात्रा में आडवाणी जी की मदद की थी। इनकी शुरुआत वहां हुई। उन्होंने राम मंदिर का इनॉग्रेशन किया। अयोध्या में congress पार्टी ने, इंडिया गठबंधन ने इनको हराया है। तो अगला स्टेप क्या है? लिख के ले लो, लिख के ले लो, congress पार्टी की जो आत्मा है वो गुजरात के चुनाव में लड़ेगी और नरेंद्र मोदी और bjp को गुजरात में जैसे हमने अयोध्या में हराया है वैसे ही हम गुजरात में इनको हराने जा रहे हैं। कौन हराएगा? हमारे लीडर हराएंगे, हमारे बब्बर शेर टाइगर हराएंगे। आपको डरना नहीं है। जो डर की भावना होती है ना, वो आप में नहीं है, उनमें है। जैसे इन्होंने हमारा ऑफिस तोड़ा वैसे ही हम उनकी सरकार को तोड़ने जा रहे हैं। गुजरात को विजन देंगे और फिर चुनाव पूरा दम लगा के लड़ेंगे और यहां इनकी जो सरकार है उसको तोड़ के हटप परे कर देंगे। अगर गुजरात की जनता बिना डरे लड़ गई, bjp सामने नहीं खड़ी होगी।
Rahul Gandhi साफ तौर पर बता रहे हैं कि इस बार congress और इंडिया गठबंधन bjp को उसके गढ़ गुजरात में हराने जा रहा है, ठीक वैसे ही जैसे bjp को अयोध्या में हराया गया है। दरअसल इन चुनावों में मोदी को 400 पार न करने का झटका तो लगा ही है, लेकिन इससे बड़ा झटका अयोध्या में मिली हार ही है। अगर bjp को अयोध्या में जीत मिल जाती तो फिर पूरे देश में इस जीत का ढिंढोरा bjp पीटती, क्योंकि जनवरी में हड़बड़ी में आधे अधूरे मंदिर का उद्घाटन मोदी ने सिर्फ इसीलिए किया था क्योंकि मोदी चुनावों में हिंदुत्व और राम मंदिर को ही असल मुद्दा बनाना चाहते थे। शायद उनका सोचना था कि बेरोजगारी, महंगाई, सांप्रदायिक तनाव, जम्मू कश्मीर और लद्दाख की परेशानियां, मणिपुर की पीड़ा, पेपर लीक से त्रस्त युवा, msp की मांग करते किसान, ऐसी सारी समस्याओं पर देश को जवाब देने से बेहतर है कि चुनाव को हिंदुत्व के ट्रैक पर ले जाया जाए ताकि लोग इसी में उलझे रहें और हिंदुत्व को बचाने के लिए bjp को वोट दे दें। तो मोदी जी ने प्लानिंग तो अच्छी की थी। संघ यानी आरएसएस और bjp के कार्यकर्ताओं ने इस प्लानिंग को जमीन पर उतारने में कोई कसर नहीं छोड़ी। राम मंदिर के लिए घर घर अक्षत बांटने का सिलसिला तो आपको याद होगा ही, और यह भी याद कर लीजिए कि 22 जनवरी को उद्घाटन यानी राम मंदिर के उद्घाटन के 11 दिन पहले तक नरेंद्र मोदी के सात्विक भोजन और जमीन पर सोने वाले व्रत को मीडिया ने कितना प्रचारित किया था। खूब तामझाम से मंदिर का उद्घाटन हो गया और इसमें congress अध्यक्ष समेत गांधी परिवार के न जाने पर उन्हें राम विरोधी कहकर खूब उनकी आलोचना भी की गई। congress के कुछ नेताओं ने राम नाम का बहाना बनाकर congress भी छोड़ दी।
लेकिन Rahul Gandhi मोदी की इस प्लानिंग के मुकाबले एक दूसरी योजना बनाकर बड़ी लकीर पहले से ही खींच चुके थे। Rahul Gandhi ने अपनी दूसरी भारत जोड़ो न्याय यात्रा में जिन मुद्दों को केंद्र में रख रहे थे या रखा है उन्होंने, उन्हीं मुद्दों को उन्होंने चुनावों में प्रमुखता से उठाया भी था। आप याद कीजिए, पांच न्याय की बात congress ने उठाई, उसका घोषणा पत्र भी इन्हीं न्याय के इर्द गिर्द रहा और इंडिया गठबंधन के बाकी दल भी इसके समर्थन में खड़े रहे। नतीजा यह रहा कि उसे बड़ा जनादेश हासिल हुआ। युवा, नारी, किसान, श्रमिक और भागीदारी न्याय का संकल्प लेकर Rahul Gandhi दूसरी बार भारत जोड़ो यात्रा पर निकले और यात्रा खत्म होने के बाद जब चुनाव प्रचार का सिलसिला शुरू हुआ तो वो इन्हीं न्याय की बात करते रहे। मोदी के चुनाव प्रचार में मुस्लिम लीग, मंगलसूत्र और भैंस चोरी की बात होती थी और Rahul Gandhi जाति आधारित जनगणना, रोजगार, सबके लिए बराबरी की बात करते थे। चुनाव खत्म होने के बाद मोदी फिर से सत्ता में हैं और Rahul Gandhi विपक्ष में, लेकिन न मोदी अपना ट्रैक बदल रहे हैं और न ही Rahul Gandhi अपने संकल्प से हट रहे हैं। मोदी संसद में भी गांधी परिवार को और Rahul Gandhi को कोसते दिखे और Rahul Gandhi संसद में भी नीट से लेकर मणिपुर के लोगों के लिए न्याय की बात करते रहे। संसद से बाहर भी Rahul Gandhi यही कर रहे हैं। राहुल फिर से मणिपुर जा रहे हैं, जहां साल भर बाद भी शांति कायम नहीं हो सकी है। इससे पहले राहुल हाथरस गए थे, जहां भगदड़ में मारे गए लोगों के लिए उन्होंने योगी सरकार से न्याय की बात की और इसके लिए चिट्ठी भी लिखी। Rahul Gandhi अहमदाबाद में उन congress कार्यकर्ताओं के परिजनों से मिले जिन्हें गिरफ्तार किया गया है और राजकोट अग्निकांड के पीड़ितों से मिलकर उन्हें न्याय का आश्वासन दिया। Rahul Gandhi दिल्ली के गुरु तेग बहादुर नगर में मजदूरों के बीच भी गए और उनके साथ काम किया और ट्वीट भी किया। Rahul Gandhi ने ट्वीट में लिखा कि जो भविष्य का भारत बना रहे हैं उनके अपने परिवार का भविष्य खतरे में है। भारत के मेहनतकश श्रमिकों को उनका पूरा हक, सुरक्षा और सम्मान दिलाकर रहूंगा, ये संकल्प है। इसके बाद Rahul Gandhi नई दिल्ली रेलवे स्टेशन के लोको पायलट्स के बीच भी पहुंचे और उनके काम के साथ साथ उनकी परेशानियों को भी सुना। राहुल इससे पहले अग्निवीर कहलाने वाले जवानों की शहादत पर भी मोदी सरकार को आईना दिखा चुके हैं कि इन्हें भी न्याय मिलना चाहिए। जो नाइंसाफी अग्निवीरों के साथ हो रही है वो खत्म होनी चाहिए। तो Rahul Gandhi की लीक से हटकर राजनीति की यह शैली मोदी सरकार के पल्ले ही नहीं पड़ रही है। bjp समझ ही नहीं पा रही है दोस्तों कि आखिर वो किस तरह से Rahul Gandhi को घेरे, क्योंकि राहुल तो वंचित और पीड़ितों के न्याय की आवाज उठा रहे हैं। अगर bjp उस पर सीधे सीधे मना कर दे, यानी न्याय न देने की बात कहे, तो फिर bjp की पोल जनता के सामने खुल जाएगी। इसीलिए bjp राहुल को परास्त करने के लिए फिर से पुराने पैंतरे पर उतर आई है। पुराना पैंतरा मतलब राहुल की छवि को खराब करना। इसकी शुरुआत bjp ने संसद से ही कर दी थी, जब Rahul Gandhi ने बतौर नेता प्रतिपक्ष अपना पहला भाषण दिया था। याद कीजिए।
Rahul Gandhi ने संसद में नेता प्रतिपक्ष बनकर जब अपना पहला भाषण दिया तो उसे सुनकर समझ आ गया कि एनडीए सरकार के लिए आने वाले दिनों में चुनौतियां बढ़ने वाली हैं। राहुल ने भाषण की शुरुआत में संविधान की महत्ता बताई। इसके बाद भारत जोड़ो यात्रा के अपने अनुभव, ईडी की 50 घंटों की लंबी पूछताछ, सांसदी का खारिज होना, सरकारी बंगले का वापस ले लेना, इन सब का जिक्र करते हुए हिंदू, सिख, ईसाई, इस्लाम और बौद्ध धर्म के मर्म को समझा दिया। इसके लिए राहुल ने जिस तरह शिवजी की तस्वीर दिखाई उससे bjp हैरान रह गई। उसे समझ ही नहीं आया कि इस दांव का जवाब कैसे दे। इसीलिए जब राहुल ने हिंदू धर्म के अनुयायी होने के बावजूद हिंसा और नफरत फैलाने का आरोप bjp और आरएसएस पर लगाया तो मोदी ने इसे फौरन लपक लिया। वो खुद खड़े होकर हिंदू धर्म का अपमान करने का आरोप राहुल पर लगाने लगे। उनके साथ अमित शाह और राजनाथ सिंह जैसे कद्दावर bjp नेताओं को भी खड़ा होना पड़ा, लेकिन bjp सदन में इतनी ताकत नहीं दिखा पाई कि राहुल को दबा सके। सदन की कसर bjp ने सड़क पर निकालने की कोशिश की और राहुल के पुतले देश के कई जगहों पर जलाए गए। राहुल के घर के बाहर विरोध प्रदर्शन भी हुआ। राहुल जब गुजरात पहुंचे तो वहां उनका विरोध किया गया और दिल्ली में लोको पायलट्स के साथ मुलाकात को शूटिंग कहकर bjp प्रचारित करती रही। तो Rahul Gandhi की आलोचना करने और उन पर सवाल उठाने के लिए bjp उन प्रवक्ताओं को आगे कर रही है जिन्हें congress से तोड़कर bjp में लाया गया है। इसके साथ ही मीडिया के जरिए भी Rahul Gandhi पर सवाल उठाए जा रहे हैं कि राहुल मणिपुर या हाथरस जा रहे हैं तो तमिलनाडु क्यों नहीं गए। साफ समझ में आ रहा है कि bjp किसी भी तरह राहुल को बदनाम करना चाहती है, लेकिन इसमें भी bjp ही फंस रही है क्योंकि Rahul Gandhi सत्ता में नहीं हैं। इसलिए चाहे तमिलनाडु जाना हो या हाथरस या मणिपुर जाना हो, सवाल तो मोदी पर बनता है कि जो कि वो जब क्रिकेट खिलाड़ियों से मिलने का वक्त निकाल सकते हैं तो पीड़ितों के पास क्यों नहीं जा सकते। दरअसल Rahul Gandhi इस वक्त विपक्ष के एक सक्रिय और जिम्मेदार नेता की भूमिका पूरी तरह से, पूरी शिद्दत से निभा रहे हैं, जबकि मोदी किसी भी तरह सत्ता बचाने की जुगत में ही दिख रहे हैं। बिहार में पुलों के गिरने पर नीतीश सरकार के खिलाफ मोदी अब तक चुप हैं और वहीं चंद्रबाबू नायडू आंध्र प्रदेश के लिए लंबी चौड़ी मांगे लेकर मोदी समेत कम से कम छह कैबिनेट मंत्रियों से मुलाकात कर बता चुके हैं कि वो मोदी सरकार पर दबाव बनाए रखेंगे। राजनीति की ये तस्वीरें जनता के बीच मोदी की छवि को और कमजोर कर रही हैं, जबकि जिन Rahul Gandhi के लिए bjp पार्ट टाइम राजनेता होने की बात करती थी, वो Rahul Gandhi दिन रात जनता के बीच जनता के लिए काम करते और न्याय की आवाज उठाते हुए दिख रहे हैं। सरकार बनने के एक महीने के भीतर Rahul Gandhi की इस राजनीति के आगे मोदी हांफते और पस्त दिखाई दे रहे हैं। तो क्या इस हाल में वो पांच साल सरकार का नेतृत्व कर पाएंगे? इस सवाल का जवाब क्या मिल पाएगा या उसका इंतजार रहेगा? खैर, शायर अनवर जलालपुरी ने ठीक ही फरमाया है कि मुसलसल धूप में चलना चरागों की तरह जलना, मुसलसल धूप में चलना चरागों की तरह जलना, ये हंगामे तो मुझको वक्त से पहले थका देंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे खबरों के नए आईने के साथ। तब तक देखते रहिए db live. नमस्कार।